हाय फोक्स, क्या आपको ये रीसेंट अपडेट पता चला है TCS के बारे में? और ये बहुत ही इरिटेटिंग न्यूज़ है। मतलब आपको लग रहा है कि मैंने तो TCS का एग्ज़ाम फालतू में ही दिया है, TCS का Interview ही फालतू में दिया है, इतना प्रेशर फालतू में लिया और TCS ने बाद में जो किया वो हमारे लिए धोखा है। I can understand, क्योंकि ये बहुत लोगों को फीलिंग आ रही है जिन्होंने भी TCS के एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर किया था, दिन रात मेहनत करी थी, उन लोगों के लिए ये जो TCS का न्यू अपडेट है, TCS की हिस्ट्री में जो पहली बार हुआ है, ये बहुत शॉकिंग है। मेरे को भी बहुत दुख हुआ है। तो ये जो न्यूज़ है ये है जो अभी फिफ्थ दिसंबर को एग्ज़ाम हुआ था TCS का, उसके बाद एक इंडिविजुअल को जो है डायरेक्ट ऑफर लेटर आ गया, पता नहीं क्यों, और इसका जो रीज़न है वो किसी को नहीं पता है। बट ये जो अपडेट है, ये जो न्यूज़ है, ये बहुत शॉकिंग है कि, कि TCS का एग्ज़ाम देने के बाद ही TCS एक इंडिविजुअल को ऑफर लेटर डायरेक्टली कैसे भेज सकता है, जबकि उसका जो प्रोसेस कहता है कि पहले एग्ज़ाम दो, फिर Interview होगा, टेक्निकल राउंड होगा, मैनेजरियल राउंड होगा और फिर एचआर राउंड होगा, फिर आपको ऑफर लेटर मिलेगा आपके बैकग्राउंड चेक के बाद। बट यहाँ तो TCS ने सीधा ऑफर लेटर दे दिया एग्जाम क्लियर करने के बाद ही। इसका जो आंसर है ये किसी को नहीं पता है, बट मैं ये बताती हूँ आपको कि क्या-क्या पॉसिबल रीज़न हो सकते हैं इस चीज़ के पीछे, और हम डिस्कस करते हैं कि अब क्या होगा आगे। मतलब आप डिसअपॉइंटेड हो ये मैं जानती हूँ, बट आपको भी ये ध्यान में रखना है कि TCS is not the end. अगर TCS ने ऐसा कुछ कर भी दिया है तो कोई बात नहीं है, आपके लिए और भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। मैंने रिसेंट वीडियो डाली है जहाँ पे मैंने बताया कि HCL एक work from home प्रोफाइल की हायरिंग कर रहा है, ये कौन सी प्रोफाइल है, कितनी सैलरी है, वो सब मैंने वीडियो में बताया और कैसे अप्लाई कर सकते हो। तो अगर आपको TCS से हट के आपको किसी अच्छी ब्रांड में जाना है तो HCL is very good. HCL जो है मैंने बहुत सुना है अपने फ्रेंड्स से, अपने बैचमेट से, HCL जो है बहुत अच्छे अच्छे बेनिफिट्स प्रोवाइड कराता है, तो आप वहाँ पे भी अप्लाई कर सकते हो। और मैं अब ये डिस्कस करती हूँ कि ये जो मैसेज है, ये जो ऑफर लेटर है, ये क्या ऑफर लेटर है, किस चीज़ के बेसिस पे जो है ये ऑफर लेटर आया है। तो ये जो मैसेज है ये आपके स्क्रीन पे आ रहा है, congratulations basis your performance in the TCS online test conducted on Sunday, December 5th, 2021, you are being considered for an offer with TCS। मतलब एग्जाम के बाद ही डायरेक्ट ऑफर लेटर भेज दिया है, बहुत अच्छी बात है। और बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पे उदास हैं कि हमने TCS interview के लिए इतनी तैयारी करी थी, फिर भी हमें अभी तक ऑफर लेटर नहीं आया है। और हाँ, मेरे को याद आ गया, अगर आपको अभी तक ऑफर लेटर नहीं आया है तो वेट करो, एक हफ्ता और वेट करो, क्योंकि बहुत लोगों को अभी भी ऑफर लेटर आ रहे हैं, बार बार आ रहे हैं। उनका एचआर राउंड हो चुका है और तब भी ऑफर लेटर आ रहे हैं। और अगर आपका एचआर राउंड हो चुका है तो मोस्ट प्रोबेबली आपको ऑफर लेटर आएगा ही आएगा। बट अगर आपने कुछ ज़्यादा ही ब्लंडर कर दिया अपने एचआर राउंड में घबरा कर, नर्वस होकर, तो मैं कुछ कह नहीं सकती। But most probably eighty percent chances होते हैं कि आपको ऑफर लेटर मिल जाएगा अगर आपने एचआर एचआर राउंड अगर आपने दिया है तो। अगर आपने एचआर राउंड भी नहीं दिया और आप वेट कर रहे हो कि एचआर राउंड का आपको Interview लिंक आ जाए, वहाँ जो है पॉसिबिलिटी कम हो जाती है क्योंकि टेक्निकल राउंड, मैनेजरियल राउंड में आप कैसा करते हो वो डिपेंड करता है और फिर ही आपको एचआर राउंड का कॉल आता है, Interview लिंक मिलता है। तो ये जो चीज़ है, ये जो इंडिविजुअल है, इसने सारे अपने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरे कर लिए थे, जैसे 60% एग्रीगेट चाहिए और नो बैकलॉग्स चाहिए, तो सारे पूरे कर लिए थे और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरे करने के बाद इसे ऑफर लेटर मिल गया, डायरेक्टली ऑफर लेटर मिल गया। मतलब बहुत ही लकी है, बहुत ही <laughs> बहुत ही अच्छा लक लेकर पैदा हुआ है ये इंसान, तो बहुत अच्छी बात है इनके लिए। बट आपको डिसअपॉइंट नहीं होना है क्योंकि मैं अपने चैनल पे बहुत अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ जॉब डालती रहती हूँ आपके लिए। और अगर आपको TCS जैसे हाई ब्रांड में ही जाना है तो एक्सेंचर है, विप्रो है, कॉग्निजेंट है, HCL है, इन सब की मैंने जॉब प्रोफाइल डाली है रिसेंटली और आपको ज़रूर चेकआउट करना चाहिए। सारी जॉब्स जो हैं वो फ्रेशर के लिए, एक्सपीरियंस लोग भी अप्लाई कर सकते हैं और बहुत अच्छी सैलरी भी है और सैलरी प्लस ब्रांड वैल्यू मिल रही है आपको, और क्या चाहिए। अगर आप TCS में नहीं होते हो तो कोई बात नहीं है। और मैंने एक और वीडियो बनाई जहाँ पे मैंने आपको बताया कि एक सीक्रेट अगर आप इम्प्लीमेंट करते हो तो आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी, आपकी जॉब अच्छी जगह लग जाएगी, अच्छी ब्रांड में लग जाएगी। एक्सेंचर, विप्रो, कॉग्निजेंट, इतने बड़े बड़े ब्रांड में आपकी जॉब लग सकती है वो सीक्रेट अपनाने से। तो उस वीडियो को देखो, आपके स्क्रीन पे आ रही है और ये वीडियो देखने के बाद आप ज़रूर सीखोगे और ज़रूर स्मार्टली खेलोगे और आपको जॉब मिल जाएगी, राइट। तो ये जो TCS की शॉकिंग न्यूज़ थी, ये TCS की हिस्ट्री में पहली बार हुआ है, तो ये बहुत ही शॉकिंग है आपके लिए भी, मेरे लिए भी। बट अगर आप मेरे से पूछोगे इसका आंसर क्या है कि TCS ने ऐसा क्यों किया, तो मेरे पास भी इसका कोई आंसर नहीं है और किसी और के पास भी इसका आंसर नहीं है। ये तो TCS ही बता सकता है कि TCS ने ऐसा क्यों किया। मे बी ये जो बंदा है, ये जो इंडिविजुअल है, इसने TCS के एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा अच्छा किया, इसलिए उसको डायरेक्ट ऑफर लेटर मिल गया। ये ही एक पॉसिबिलिटी दिख रही है मेरे को, और कोई पॉसिबिलिटी नहीं दिख रही है। तो ये जो न्यूज़ है ये बहुत शॉकिंग है, मेरे को ही पता है और आपको, आपके लिए भी बहुत शॉकिंग है और मे बी आप रोए भी, बट रोना नहीं है फोक्स। आपको क्या करना है, आपको स्ट्रांग रहना है और अच्छी अच्छी जॉब्स में अप्लाई करना है, जो कि मैं बताती रहती हूँ। मेरी दूसरी वीडियोस भी देखो, आपको पता चल जाएगा। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है ये मेरा चैनल gummy kirti, तो अभी सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करना कि ये वीडियो आपको कैसे लगी और आप क्या फील करते हो इस जो न्यूज़ है, ये जो न्यूज़ है TCS के बारे में, इस न्यूज़ के बारे में आप क्या फील करते हो, ये मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना, क्योंकि मेरे को जानना है कि आप ट्रूली क्या फील कर रहे हो इस time. And like my video and till my next video, bye folks. मैं नेक्स्ट वीडियो लाऊंगी बहुत जल्द। Bye bye.